आपका बहुत बहुत नमस्कार है जिन्होंने मुझे लाइक किया सब्सक्राइब किया उसको बहुत बहुत धन्यवाद गाइज ऐसे ही आप विधी और विकास करते रहें स्वस्त रहें मस्त रहें गाइज यहाँ पर आपके लिए विवर्स आज की रीडिंग है कि आप दोनो के पार्टनर के बीच क्या चल रहा है आप दोनों के मन में क्या चल रहा है चाहे आपके लवर हो स्पाउस हो या आपके प्रेमी हो जो भी है आप दोनों के मन में क्या चल रहा है क्या हो रहा है आप एक दूसे को क्या समझ रहें क्या करने की कोशिस कर रहें यह जानने की को पर आपके दिल को बहुती तोड़ा गया है यहां पर आपके काट से यह आपकी उर्जा निकल करा रही है आप बहुती डर्द में दुखी है परिशान है पीड़ा में है देख रहे हैं किस तरह आपके दिल पर खंजर भूखा गया है यहां पर आप बहुत बहुत जादा परिशान है लव लाइफ को लेकर या अपने प्रेमी को लेकर लवर को लेकर या अपने जीवन साथी को लेकर आनि आपको लव लाइफ में सिर्फ तकलीफे मिली हैं दुख मिला है पीड़ा मिला है मेरे को इसकाट से उर्जा आपकी बहुत बहुत जाएदा जो देख रहे हैं वो दर्द में है पीड़ा में, आपके पार्टन इर भी आप भी महसूस कर सकते हैं और हम भी महसूस कर सकते एक ना डर्द में है और पीड़ा में है यहाँ पे थर्ड पाटी सेच्वेशन भी हो सकती है गाईज एक दूसरे के बीच में कोई तीसरा भी आ गया है जिसके कारण आपके दोनों के मन में बहुत बहुत जादा दर्द है पीड़ा है और साथ ही साथ आपके जो हालात है वो थर्ड पाटी में आप दोनों के बीच में अधर में लटके हुए हैं ना आप इनको चुन पा रहे हैं ना आप उनको चुन पा रहे हैं यह मेल भी हो सकते हैं आप दोनों लोग हो सकते हैं गाईज यानि आप का जो सेच्वेशन है मतलब आप के आप फरस्ट परसन है आपके अलावा कोई दो person है जिस situation में आप लोग फसे हुए हैं बुरी तरह से फसे हुए हैं आप जो दिमाग है वो काम नहीं कर रहा है कि मेरी लिए कौन सा person अच्छा रहेगा कौन सा person अच्छा नहीं रहेगा यहाँ पर यह निकल क्यारी और दोनों की मन की बात बता रही हुए हैं यह single reading नहीं ह हो रही हैं दोनों के मन की बात चल रही है कि हो सकता है कोई male भी फसी हुए हो सकता है कोई female भी फसी हुए है third party situation में और आप दोनों निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको कोई रास्ता नहीं दिख रहा है guys यहाँ पर यहाँ आपके रिस्ते में बहुत दरार आ गई है बहुत burden आ गया है बहुती भार हो गया है आप दोनों को एक दूसरे की को लेकर बहुती burden मसुस हो रहा है आप सोच रहे हैं कि हम दोनों एक दूसरे से कैसे अलग हो जाएं कैसे हम दूर हो जाएं तो मुझे कुछ हलका दूसरो कुछ मुझे अच्छा फील हो मुझे कुछ थोड़ा राहत मिले एक दूसरे से यहाँ पर आप दोनों के रिस्ते में बहुत बड़ी धरार है गाइस बहुत बड़ी परिशानिया है स्ट्रेस है तनाव है जिसको आप भार के रूप में दूर करना चाह रहे हैं आप गलती के रूप में उसको अपने से दूर करना चाह रहे हैं यही लब रीडिंग है गाइस आप दोनों के मन की यानि यह दोनों परसन एक दूसरे से खुश नहीं है तनाव है इस्ट्रेस है जिससे के कारण आप दोनों एक दूसरे को बोज मैसूस कर रहे हैं तकलीप में है गाइस यहाँ पर यहाँ पर फूल की एनरजी है गाइस तो आप दोनों सिंगल जब थे तो बहुत ही खुशी से रहते थे आनन से रहते थे जो मन में आता था वो करते थे जो मन में आता था आपके वही आप किया करते थे यानि अकेले जाना खुशियों को ग्रेप करना पिचर जाना शॉपिंग जाना यानि आप अकेले थे तो बहुत बहुत धेर सारी चीजे करते थे लेकिन जब आप दोनों एक दूसरे से मिले या थर्ट पार्टी सेच्वेशन आपके जब लाइफ में आ गई एक दूसरे के लिए तो आप बहुत ज्यादा बर्डन मसूस करन बहुत दूसरे इस धषुयां त £9 आपके लाइफ में खुशियां थी प्यार था। इसने पन टा लबरबंता बंता कूली तीमिट वी चाि आच़ चीजें तीप हर के दो में बड़न के रूप में बड़न गई आपका बहुत ज्यादा दील टोड़ा घया आपको खंजर बोका गया है आपको डर्द के सिवा कुछ भी नहीं दिख रहा है गाई जितने आप पहले अच्छे थे जितने कुछ थे जितने आप आनंद से रह रहते उतने ही आप इस समय दर्द में हैं भार महसूस कर रहे हैं अपने उपर गाई मैं आपके पीड़ा को दर्द को महसूस क कर सकते हैं यहाँ पर आप बहूत बहुत र Alrighty आप बहुत परशान हैं अपने लव लाइट को लेकर अपने लवर को लेकर अपने प्यार को लेकर six of search ये मैं बताता है आप बहुत बहुत ज्यादा अपने रिष्टे को निभाने की होशिश किए आप अपने दर्दद को छुपाने की कोशिश किए लेकिन एक दूसे से ये पीड़ा दर्द छिप नहीं पाई और आप दोनों ने मदद की अपने मर्जित तक पहुंचने की अपने प्यार तक पहुंचने की लेकिन आप लोग नहीं पहुँच पाए काईज यहां पर दिया गया है आप बहुत हार्ड वर्ड किये कि हम दोनों का रिस्ता जो है वो बच जाए एक दूसरे के लिए अच्छा फील करें लेकिन वो आपकी जो दूरियां है एक नहीं हो पाई जो आप तकलीप में थे पीडा में हैं वो और बढ़ती गई आप अपने मंजील तक अपने एक बोलते है कि थर्ड पार्टी सेच्वेशन हो हो सकता है आप दोनों के बीच में कोई थर्ड पार्टी आ गई हो या हो सकता है कि आपके कोई ऐसे बहुत करीबी दोस्त नों जो आप दोनों के बीच में आके दरार डाल दिये हो आप दोनों के प्यार में गाईज यहां पे कार्ट से यह पता चलता है और आप दोनों बहुत बहुत जादा पहले खुश रहने वाले मस्त मौला इंसान थे चाहे मेलो चाहे फीमेलो हमेशा खुश रहते थे लेकिन कोई ऐसा चीज आया थर्ड पार्टी जो आप लोगो बरबाद करके दुखी करके परशान करके चले गए यहां स चाहे और आप दोनों इस समय सप्रेशन में है तनाव में हैं और दूरियों में हैं गाइज आप लोग सिक्सापका पर यह बताता है कि आप बहुत बहुत जादा पहले जो थे वह बहुत Ihnen कि चाहते थे एक दूसरे के साथ एक दूसरे साथ फैमिली बनाना चाहते थे लेकि आपका ये जो जो हालात है वो बदलते गए third party situation के आने के बाद यानि दोनों के बीच में कोई तीसरा है guys आप लोग ये मान लीजिए और वो आप लोग को बहुत दूर करने की कोशिश भी कर रहा है या कर रही है आप समझ सकते हैं मैं क्या बोलना चारी हूँ आपर कोई तो कोई ऐसा है कि आपको दूर करने की बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहा है आप दोनों एक होने की कोशिश कर रहे थे लेकिन कोई तो था जो आपको बहुत बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आ गई है दुरिया आ गई है और यहां तक यह भी बात है कि आप दोनों का दिल भी बहुत बुरी तरह से तोड़ा गया है मोड़ा गया है और आपको छलनी क्या गया है आपको इतना दर्द दिया गया है पीड़ा दिया गया है लव लाइ यहां पर लव लाइफ में आप यहां पर आपके लिए गाइडेंस आया है पोस्समिंट का काड आया है गाइज तो आप एक काम कर सकते हैं कि अगर आपको इस सिच्वेशन से दुख से इस परिशानी से आपको बाहर निकलना है यहां पर रियल काड भी एकदम जायज बता रह भी लाइफ में बहुत जादा तकलीब जहलिए है प्रिजेंट में भी ए यह लाइफ आपकी बहुत जादा काले बादल छहा एक और आपका प्यार है वह अच्छा और रहने वाला है तो आप अपने अगर नों एक होना चाहते हैं दोनों पास आना चाते हैं तो पुरानी बातों को भूल कर आप निभी इद निग कर सकते हैं आ क्योंकि आपकी जो आने वाला जो future है वो अच्छा दिखाई दे रहा है सुख दिखाई दे रहा है डेज़ यह आपर देखते हैं और काड़ आपके लिए क्या guidance दे रहा है Love Life के लिए यहाँ पे का काड़ाइं है तो आपके love life को बहुत बहुत divine का भी bless इस्वर का भी bless प्राप्त है यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पे तर देire ग डिवाइन का ब्लेश प्राप्त है गाईज लेकिन आपको इतना तोड़ा गया है इतना आपको जगजोरा गया है लब लाइफ में कि आपका जो अस्तुत है वो बहुत ज़्यादा डावाडोल हो गई है आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मेरा अस्तुत क्या है आप खुद का आस्तितु खोते चले जा रहे हैं तो आपको guidance दिया जा रहा है आप अपने इनर वाइज की आवाज सुनें यहां पे क्योंकि यह जो divine आपको बोल रही है कि आप अपने दिल की आवाज सुनें आप गम में दुख में पीडा में पड़े नहीं रहें आप उसमें आप ज्याद नहीं बातों को बूलने की कोशिष करते हैं तो आप उस सदमे से उस दुख से प्रिडा से बाहर आ सकते हैं गाईज आप दोनों के मन में भी यही भावना चल रही है कि हम दोनों किस तरह से सुखी से रहें सान्ती से रहें तो आप अपना अपनी नर वाइज दिल की तो यह मोहर लग रहा है आपके लव लाइफ के लिए कि आपका लव लाइफ जो है वह बहुत बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है बहुत लोग उसको तोड़ने की कोशिस किये हैं बहुत आपको चलनी किया गया है चीट किया गया है तो यह डिवाइन के तरफ से ब्लैस आपको कि आप अपने रिष्टे में अगर थोड़ा सा भी समझदारी लाते हैं उसमें आपको सफलता मिल सकती है आपका रियूनियन हो सकता है आपका जो प्यार है पहले वाला वो फेसे मिल सकता है अगर आप थर्ड पार्टी को अपने जीवन से दोनों लोग मिलके दूर कर सकते ह हैं तो यहां पर इतना बढ़िया और आप दोनों का जो रिलेशन है वह बहुत ही स्ट्रॉंग है क्योंकि यहां और यान का यहां पर फीगर आया है और दोनों हाथ मिले हुए हैं मेल और फीमेल का हाथ है तो आप दोनों अगर चाहते हैं आपका जो जो सूल मेट कनेक्शन है जो अंदर का फील है आप दोनों फिर से आप मिल सकते हैं रियुनियन होने का चांस है यहाँ पे गई और यहाँ पे पोस्टमेंट का काड़ है तो यहाँ आप पुरानी बातों को फूल कर नियू बिग्निंग अपने लव लाइफ में कर सकते हैं नई शुरुआत कर सकते है अगर आपको ऐसा दिल बोलता है तो आपकी इनर वाइज बोलता है तो आप कर सकते हैं लेकिन जब करेंगे आप उसमें आपको सब फलता जरूर मिलेगी आपके आज जो रिलेशन है उसमें जरूर से जरूर सुधार आएगा और आपको अपने लव लाइफ को अच्छा बन यानि आप वाकई बहुती मस्ट मौला बहुती खुश रहने वाले दूसरों की मदद करने वाले मस्ट मौला इंसान है गाइस और आपके साथ इश्वर और गौड कभी भी गलत नहीं कर सकता है जो भी थर्ट पार्टी सेच्विशन आपके लाइप में यह बाहर जाएगी और आपका जो सच्चा प्यार है सच्चा जो आपका स्ने है जो भी आपका लवर है प्रेमी है मेल है या फिमेल है या जो भी आपका सोल मेट है आपको जरूर मिलेगा और जो आपके साथ गलत कर रहा है वो गलत नहीं कर पाएगा आपके लाइप से हट जाएगा यहाँ पर यह तो आप बहुत अच्छी तरह से एक दूसरे साथ बैटके हर बात को क्लियर करिए अपने एक दूसरे को समय दीजिए एक दूसरे से बाते करिए और अपना पहले वाला अलहड़पन लाईए प्यार लाईए स्नील लाईए मस्त मौला जो जीवन जीते थे वो लेकर आएंगे तो आपका जो जीवन है लव लाईफ है उसमें बहुत बहुत सुधार हो सकता है और आप लव लाईफ में आगे बढ़ सकते हैं गाईज अगर जो भी आपको ये रिजनेट करता है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं लाइक कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू